तो सर जो भी क्लास खाले होती उसी में जाके बच्चों की स्टड़े करवाने लग जाते और प्राइमरी जो विंग है वहांपे तो जाके सर इतने खूस होते थे कि बच्चों को लगता ही नहीं था ये स्कूल के हैड मास्टर हैं और बच्चे सर का हाथ पकड़के सर मेरी क्लास में चलो मेरी क्लास में चलो और कुछ बच्चे तो सर को देखते ही सर के पास दोड़े दोड़े आते हैं और ओफीस में बच्चों को यह नहीं पता था कि भी यह ओफीस है और सर के ओफीस में पूछ के जाना होता है अपने गीता सर्व से मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि छोटी इननी बच्ची का ये उपहार सवीकार करें और दो लाई ने फिर लड़की बार में बोलेगी है। आएगी आएगी है। हम सब अच्चे धेनादान बढ़ने में नहीं था ध्यान हमारी भूलों को माव करके देज्यावीत्या का दान अपनी अनमा शिक्षा को खेल खेल में हमें सिखाया। संस्कारों के पाट हमें पढ़ाया। सही जलत का ग्यान कराया। हमारे निरासमन में आतम विश्वास जगा दिया। मंजीत तक पहुँचने का रास्ता हमें दिखा दिया। हैट सर हमारे आंगण को छोड़ कर जा रहे हो आप। जीवन में सदा खुसरो। यही है हमारी परभू से आप। क्योंकि हम जानते हैं कि फुन हैंड मस्टर सर हम जासे छोटे बच्चों को पढ़ाता है। यह खुपी तो सिर्फ आप में ही जी। हमारे खयार में आप जैसा परतिबा का दनी साइधी कोई हो। याद आएगा हमें वो आपका पढ़ाना, हसाना, सिखाना और धमकाना। याद आएगा हमें वो आपका हमारा छोटा सा हाथ पकड़कर कक्षा में ले जटा कहना। याद आएगा हमें वो आपका प्यार से सीर पर हाथ सहलाना। याद आएगा अपने वो आपका मंद मंद बुस्क्राना यह सोच कर हम सहन जाएंगे जब आप हमें विजाले में नहीं पाएंगे गल्टी से आपको दफ्कर में बुलाने जाएंगे पर आपकी कुर्शी को हम खाली पाएंगे फिर उदास मंद से वापस कख्षा में लोट जाएंगे फिर हमें एहसास होगा कि आपको अपने प्रिवार में भूल मिल गए हो साइद आप अब हमें मिल पाएं अन्त में मैं अपने नने नने हाँ जोड़कर बगवान से यही प्रासना करती हूँ कि आप सदा खुष रहें और स्वस्थ रहें और आपके अपरिवार में यूही पुष्णिया बनी रहें हमारी उमर में बगवान आपको लगाए धन्यवाद अजय तुम्हें पुझाया काई है अजय आपकर जीना दुसर नहीं आते